हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत करता हूं आपका आपके ही परिवार परीक्षा adda में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कुछ विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में जो आपकी परीक्षा के लिए बेहद इम्पोर्टेंट हैं और आपकी पुरानी परीक्षाओं में पूछे भी गए हैं। चलिए दोस्तों, तो देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, सब्जी विज्ञान के अध्ययन को क्या कहते हैं? अगर दोस्तों आपसे पूछा जाए कि सब्जी विज्ञान के अध्ययन को क्या कहते हैं तो आंसर होगा ओलेरीकल्चर। ठीक है दोस्तों, तो इसको आप लोग याद रखिएगा, ओलेरीकल्चर को किस नाम क्या कहते हैं? सब्जी विज्ञान का अध्ययन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, आँख का वह भाग जिसमें वर्णक होता है, वर्णांक होल होता है, ठीक है, वर्णांक होल होता है तथा जो किसी व्यक्ति की आंखों का रंग निश्चित करता है। ठीक है, आंख का वह भाग जिसमें वर्णांक होल होता है तथा जो व्यक्ति की आंखों का रंग निश्चित करता है, तो आंसर होगा दोस्तों आयरिस। इसका आंसर आप क्या लगाएंगे? आयरिस। ओके, अमोनिया को नाइट्रेट में बदलने में मदद करता है नाइट्रोसोमोनास। याद रखेंगे आप कि अमोनिया को नाइट्रेट में कौन बदलता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है नाइट्रोसोमोनास, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है नाइट्रोसोमोनास। ठीक है, नेक्स्ट, जीनोम चित्रण का संबंध जीन्स के चित्रण से होता है। आप जानते हैं कि अगर जीनोम चित्रण की बात हो रही है तो कहीं ना कहीं आंसर क्या हो जाएगा? जीन्स चित्रण से हो जाएगा। ठीक, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। जो दोस्तों पतंगे होते हैं वो कहीं ना कहीं बारूदी सुरंगों की तरफ जाते हैं। पतंगे बारूदी सुरंगों की तरफ जाते हैं, इसीलिए पतंगों को बारूदी सुरंगों का खोजकर्ता कहा जाता है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, एजोला नील हरित शैवाल एवं अल्फा अल्फा जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग होता है। ठीक है दोस्तों, तो एजोला क्या है? एक ऐसा सवाल है, एक ऐसा नील हरित शैवाल जो अल्फा अल्फा जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग किया जाता है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, गिरगिट एक आंख से आगे की ओर तथा उसी समय दूसरी आंख से पीछे की ओर देख सकता है। दोस्तों जानते रहिए, जो गिरगिट होता है, ठीक है, वह एक आंख से आगे की ओर देख सकता है तथा उसी आंख से एक ही समय में पीछे की ओर भी देख सकता है। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन, कृषि की वह शाखा जो पालतू पशुओं के चारे, आश्रय, स्वास्थ्य तथा प्रजनन से संबंधित होती है, उसे क्या कहा जाता है? तो दोस्तों उसे हम एनिमल हस्बेंड्री के नाम से जानते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसे आप लोग रट लीजिए कि कृषि की वह शाखा जो पालतू पशुओं के चारे, आश्रय, स्वास्थ्य तथा प्रजनन से संबंधित होती है, उसे हम क्या कहते हैं? तो एनिमल हस्बेंड्री कहते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे आप। जेरेंटोलॉजी वृद्ध स्व अवस्था के अध्ययन को कहा जाता है। ठीक है, आप सभी लोग जानते हैं कि अगर वृद्ध अवस्था का अध्ययन की बात करें हम, या कोई एग्जाम में पूछे आपसे, तो आपका आंसर होगा जेरेंटोलॉजी। ओके, जनसंख्या एवं मानव जाति के महत्वपूर्ण आंकड़ों का अध्ययन किया जाता है, तो आप कहेंगे जननांकी के द्वारा। ठीक है, जनसंख्या के बारे में पूछ ले, मानव जाति के बारे में पूछ ले, मानव जाति के महत्वपूर्ण आंकड़ों के बारे में पूछ ले, तो सबका अध्ययन जनन अंकी के द्वारा किया जाता है। ठीक है, जलीय पौधे को हाइड्रोफाइटा भी कहा जाता है। अगर मैं बात करता हूँ जलीय पौधों की, तो दोस्तों जलीय पौधे को हाइड्रोफाइटा भी कहते हैं। ठीक है, हरे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने में एसिटिलीन गैस का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों याद रखेंगे आप कि जो हरे फल होते हैं उनको पकाने के लिए एसिटिलीन गैस का प्रयोग किया जाता है। हरे फलों को पकाने के लिए एसिटिलीन गैस का प्रयोग किया जाता है और कहीं ना कहीं एसिटिलीन गैस जल जलवाष्प के साथ क्रिया करके बनाती है कैल्शियम कार्बाइड। क्या बनाती है? Calcium carbide. और कार्बाइड नाम तो आपने सुना ही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में प्रकाश ऊर्जा कौन सी ऊर्जा में परिवर्तित होती है? दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं रासायनिक ऊर्जा में। <coughs> चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। वृक्ष की आयु का वर्षों में निर्धारण उसमें उपस्थित वार्षिक वलयों की संख्या के आधार पर किया जाता है। ये बात आप सभी लोग जानते हैं कि अगर वृक्ष की आयु की बात करें तो वार्षिक वलयों की संख्या के आधार पर ज्ञात किया जा सकता है। नेक्स्ट, सिनकोना की छाल से प्राप्त औषधि को मलेरिया के उपचार के लिए प्रयोग किया जाता है। आप सभी जानते हैं जिस कृत्रिम औषधि से इस प्राकृतिक औषधि के प्रतिस्थापित किया जाता है वह कौन सी है? तो आंसर है दोस्तों क्लोरोक्विन। कौन सी है? तो आंसर होगा आपका क्लोरोक्विन। ओके, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। मृदा को नाइट्रोजन से भरपूर करने वाली फसल कौन सी है? तो आप कहेंगे मटर। ठीक है, मटर की फसल एक ऐसी फसल है जो मृदा को नाइट्रोजन से भरपूर कर देती है। ठीक है, यदि जल का प्रदूषण वर्तमान गति से होता रहा तो अंततः जल पादपों के लिए ऑक्सीजन के अणु अप्राप्य हो जाएँगे। ये बात आप जानते रहिए कि अगर जल का प्रदूषण इसी तरह से चलता रहा तो जो ऑक्सीजन के अणु हैं वह जल में रहने वाले पादपों के लिए पर्याप्त नहीं हो पाएँगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। घोंसला बनाने वाला एकमात्र सांप जानते रहिए नागराज या फिर king cobra, king cobra. Okay, नदियों में जल प्रदूषण की माप ऑक्सीजन की घुली हुई मात्रा से की जाती है। ये भी आपको याद रखना है कि ऑक्सीजन की घुली हुई मात्रा से जलीय जलाशयों में जल प्रदूषण की माप की जाती है। क्लियर है? नेक्स्ट, शिशु का पितृत्व स्थापित करने के लिए डीएनए फिंगरप्रिंट तकनीक का प्रयोग किया जाता है। इसको आप लोग याद कर लीजिए, डीएनए फिंगरप्रिंट तकनीक का प्रयोग किया जाता है शिशु का पितृत्व स्थापित करने के लिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय किसान टर्मिनेंट बीज प्रौद्योगिकी के प्रवेश से असंतुष्ट है क्योंकि इस प्रौद्योगिकी से उत्पादित बीजों में अंकुरण अंकुरणक्षम बीज बनाने में असमर्थ होने की उगने की संभावना होती है। थोड़ा सा इसको आप लोग देखेंगे, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन एक बार पढ़ लेंगे तो याद हो जाएगा। नेक्स्ट, मछली के मांस में बहुत असंतृप्त वसा होती है। ठीक है, मछली के मांस में अगर पूछेगा तो आप कहेंगे असंतृप्त वसा होती है, इसलिए इसका उपभोग अन्य पशुओं के मांस की तुलना में स्वास्थ्यकर माना जाता है। ठीक है, अब सुनिए, कहीं ना कहीं बहुसंतृप्त वसा अम्ल होते हैं। ठीक है, तो जो शरीर का उपभोग होगा, ठीक है, वह क्या होगा, अन्य पशुओं के मांस की तुलना में स्वास्थ्यकर माना जाता है। क्लियर है? नेक्स्ट, जीवाणु सूक्ष्म शैवाल और कवक उत्पादों में सर्वाधिक व्यापक रूप से उपयोग में आता है। ठीक है दोस्तों, तो आप जानते रहिए कि जीवाणु की बात हम कर रहे थे। जीवाणु सूक्ष्म शैवाल वाले कवक उद्योगों में सर्वाधिक व्यापक रूप में उपयोग में आता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखेंगे आप। प्याज की खेती पौधे का प्रतिरोपण करके की जाती है। इस पॉइंट को तो आप याद ही रखेंगे। यहाँ पे मेरा एक क्वेश्चन है आपसे कि प्याज को हम और किस तरह से प्रयोग करते हैं, मैंने आपको chemistry में बताया हुआ है। नेक्स्ट, ऑक्टोपस एक मुदुकवाची है, यानी कि मॉल्यूज, इसको आप लोग पढ़ लीजिए, मॉल्यूज है। ऑक्टोपस क्या है, एक प्रकार का मॉल्यूज, मॉल्यूज है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, इफेड्रिन एक औषधि है जिसका उपयोग अस्थमा रोग में किया जाता है। इसे जिम्नोस्पर्म से निकाला जाता है। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है कि अस्थमा रोग के उपचार के लिए इफेड्रिन औषधि है जो जिम्नोस्पर्म से निकाली जाती है। ओके, अगला क्वेश्चन, चावल की खेती के लिए नील हरित शैवाल अच्छे जैव उर्वरक का कार्य करते हैं, ये बात आपको ध्यान रखनी है। रेशम का कीड़ा अपने जीवन चक्र के कोशित चरण में वाणिज्यिक तंतु पैदा करता है। रेशम का कीड़ा अपने जीवन चक्र के कोशित चरण में वाणिज्यिक तंतु में पैदा करता है। ठीक है, रक्त ग्लूकोज स्तर सामान्य भाग प्रति मिलियन पीपीएम से व्यक्त किया जाता है। अगर हम बात करें रक्त के ग्लूकोज स्तर की तो यह पीपीएम के नाम से फेमस है। ओके, लंबे समय तक कठोर शारीरिक कार्य के पश्चात मांसपेशियों में थकान का अनुभव होने लगता है। ठीक है, जिसके कारण उन्हें कहीं ना कहीं ग्लूकोज की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि ऊर्जा समाप्त हो रही है तो ग्लूकोज की मात्रा भी डाउन होती है और इंस्टेंट सोर्स ऑफ एनर्जी आप सभी लोग जानते हैं कि ग्लूकोज को कहते हैं। ओके, तो दोस्तों ये थी हमारी आज की क्लास, ये थे टॉप थर्टी क्वेश्चन आज साइंस के। उम्मीद करता हूँ कि क्लास आपको पसंद लग पसंद आई होगी। अगर दोस्तों क्लास आपको अच्छी लगी हो, कुछ नया सीखने को मिला हो, तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ठीक है दोस्तों, तो आज की वीडियो को यहीं रोकते हैं। जय हिंद, जय भारत।